State Bank of India internet banking का अगर आपको यूजर आईडी और पासवर्ड भूल गए हैं तो आप किस प्रकार से उसको जो है पता कर सकते हैं, किस प्रकार से उसको आप रीसेट कर सकते हैं, पूरी जानकारी इस video के माध्यम से बताने वाले हैं। तो video को आप फटाफट से लाइक कर देना और लाइक करने के साथ साथ चैनल पे पहली बार आए हो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल करके जरूर से प्रेस कर लेना। चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। video को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि video को आप अंत तक देखेंगे तब जाके आप रीसेट कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको किसी ब्राउजर पे, किसी भी आपके ब्राउजर, गूगल हो, क्रोम हो, जो भी ब्राउजर है आपके पास, उस ब्राउजर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों एक मैं नया टेबल ले लेता हूँ, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आपको सर्च करना है, क्या सर्च करना है देख सकते हैं। सर्च करना है दोस्तों online S B I dot com. जैसे ही सर्च करेंगे दोस्तों आपको इस वाले पेज पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा एस बी आई यहाँ पर लिखा हुआ है और W W S B I S B I dot com लिखा हुआ है, इसी पे क्लिक कर देना है। इस पे जैसे ही क्लिक कर देंगे दोस्तों फर्स्ट वाला लिंक पे यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों पर्सनल बैंकिंग करके लिखा हुआ है ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाता है और यहाँ पर बगल में आपको नीचे में लॉगिन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसी लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जो है लॉगिन करने की कोशिश करना है। अब लॉगिन कैसे करना है दोस्तों, ना तो हमको जो है यूजर आईडी मालूम है ना पासवर्ड मालूम है, तो किस, किस प्रकार से आपको रीसेट करना है। चलिए यहाँ पर जो है कंटिन्यू टू लॉगिन करके लिखा हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पर कंटिन्यू टू लॉगिन करके लिखा हुआ है, इसी पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक कर देंगे दोस्तों यहाँ पर आपको अपना यूजर आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करने के लिए पूछा जा रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं आपको जो है जो यहाँ दोस्तों आपको यहाँ पर अपना यूजर नेम डालने के लिए बोल रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर पासवर्ड डालने के लिए बोल रहा है। उसके बाद दोस्तों ये कैप्चा डालने के लिए बोल रहा है। और दोस्तों यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे, नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखने को मिल जाता है, यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है दोस्तों। यहाँ पर कौन सा ऑप्शन है, फॉरगेट लॉगिन पासवर्ड करके ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो हमें जो है क्या करना है दोस्तों, हमें तो ना यूजर आईडी पता है ना पासवर्ड पता है, तो कैसे रीसेट करेंगे। तो दोस्तों ये डेमो के लिए बना रहा हूँ, मेरे को ऑलरेडी पता है, लेकिन आप लोगों को पता नहीं होगा तो आप लोग कैसे रीसेट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर फॉरगेट फॉरगेट लॉगिन पासवर्ड पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कर दोगे दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से एक इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पर दोस्तों आपको क्या पता करना है, सबसे पहले तो दोस्तों आपको जो है यूजर आईडी पता करना है, या तो दोस्तों आपको यूजर आईडी पता नहीं है तो लॉगिन पासवर्ड भी पता नहीं होगा। तो आपको दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, इस पर इस एरो पे क्लिक करना है। देख सकते हैं यहाँ पर एरो लिखा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो भी आप जो है, जैसे कि दोस्तों आपको यूजर ना मान लो के बाद मेरे को सब कुछ पता है, ऑलरेडी पता है, लेकिन दोस्तों आपको पता नहीं है। मान लो के बाद आपका जो है पासवर्ड पता नहीं है तो आपको यहाँ पर पासवर्ड वाले ऑप्शन पे टिक लगाना है। अगर आपको यूजर नेम पता नहीं है तो आपको यूजर नेम पे टिक लगाना है। तो हमें जो है मान लो के बाद दोस्तों यूजर नेम मालूम है और जो है हमें तो पासवर्ड फॉरगेट करना है, या तो आपको जो है यूजर नेम मालूम है या तो दोनों दोनों को दोनों पता नहीं है। चलिए हम सबसे पहले क्या करते हैं, यूजर नेम को फॉरगेट करते हैं। तो यूजर नेम को फॉरगेट करने के लिए दोस्तों यहाँ पर यूजर नेम लिखा हुआ है, जहाँ पर यूजर नेम लिखा है यहाँ पर देख सकते हैं यूजर नेम लिखा है। इसके आगे एक गोल निशान है, इसी पे जो है चिन्ह लगाना है। जैसे चिन्ह लगाएंगे दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जो है आपको नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट कर देंगे दोस्तों यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन यहाँ पर खुल के जाएगा। अब कौन सा ऑप्शन है, क्या है, क्या क्या करना पड़ेगा दोस्तों, देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको जो है बड़े ध्यान से देखना पड़ेगा, तब आपको पूरी समझ आएगा। अगर आप ध्यान एक स्टेप भी मिस कर जाते हैं तो आपको यूजर आईडी और पासवर्ड रीसेट नहीं हो पाएगा और जो है आपको बैंक जाना पड़ जाएगा। तो मैं जो है घर बैठे आप लोगों को बता रहा हूँ, घर बैठे ये सारा चीज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर बोला जा रहा है C I C I F number. तो सी I F number आपको कहाँ मिलेगा आप बता देते हैं दोस्तों। सी I F number दोस्तों आपके जो पासबुक है उसी में मिलेगा, ठीक है दोस्तों। सी I F number आपके पासबुक में जो लिखा होगा, सी I F number लिखा होगा, उस सी I F number को यहाँ पर डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कंट्री सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, तो आपको कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है उस मोबाइल नंबर का डालना है जो जिस कहने का मतलब साफ है दोस्तों कि आपका मोबाइल नंबर उस बैंक से लिंक रहना चाहिए, उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर फिल करना है। और फिल करने के बाद दोस्तों ये जो कैप्चा दिख रहा है, इस कैप्चे को यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद सबमिट करना है। चलिए मैं सारा चीज़ करता हूँ, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों मेरे को सब कुछ पता है तो मैं जो है फॉरगेट नहीं करूँगा, यूज़र नेम फॉरगेट नहीं करूँगा। अगर आपको जो है पता नहीं है तो आप फॉरगेट कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे सबमिट सारा चीज़ भर के सबमिट करेंगे दोस्तों, आपको जो है सबमिट करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे जो बैंक से लिंक होगा उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी को आप फिल करेंगे, ओटीपी को फिल करेंगे दोस्तों आपका यूज़र नेम मिल जाएगा। तो यहाँ से इस प्रकार से जो है दोस्तों आप जो है आप यूज़र नेम मिल मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट बात आती है, यहाँ पर हमें जो है क्या करना है। उसके बाद दोस्तों जैसे कि हमें और जो है चाहिए, यहाँ तो लॉगिन आईडी यूजर नेम हो गया। उसके बाद दोस्तों हमें जो है आप लॉगिन पासवर्ड जो हम लॉगिन करते हैं उस पासवर्ड को फॉरगेट करना है। तो फिर से जो है इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद जो है नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको यूजर नेम तो मिल गया। अब यूजर नेम मिल गया दोस्तों, आपको चाहिए अब क्या चाहिए, यहाँ पर डालना है आपको यूजर नेम जो मिला हुआ है यहाँ से, जो अभी हमने निकाला था। मतलब कहने का मतलब साफ है दोस्तों कि मैंने अभी नहीं निकाला था, लेकिन आपको अब मिल जाएगा वहाँ से, तो आप यूजर नेम यहाँ पर डाल देना है। यूजर नेम डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर अकाउंट नंबर मांगा जा रहा है, अकाउंट नंबर डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कंट्री सेलेक्ट करना है और कंट्री सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पर जो मोबाइल नंबर है और जो बैंक से लिंक होगा मोबाइल नंबर उसको यहाँ पर फिल करना है। और फिल करने के बाद दोस्तों आपका जो डेट ऑफ बर्थ डे है उसको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है कैप्चा वाला। इस कैप्चे वाले ऑप्शन पे, कैप्चे वाला ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाए, इस कैप्चे को यहाँ पर फिल करना है। फिल करने के बाद ये सबमिट वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक करके सबमिट कर देना है। जैसे सबमिट कर दोगे दोस्तों आपको जो है एक नया पासवर्ड जनरेट करने के लिए बोला जाएगा। ठीक है दोस्तों, आपको एक नया पासवर्ड जो है जनरेट करने के लिए बोला जाएगा और आप एक नया पासवर्ड जनरेट कर लेना। जनरेट करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल पे वन टाइम पासवर्ड जाएगा, वो सारा चीज़ डाल के आप एक नया पासवर्ड जनरेट करना। फिलहाल ये डेमो के लिए बता रहा हूँ दोस्तों, तो आपको जो है आगे बढ़ के नहीं बताता, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है आप कर लेना। ठीक है जी, जैसे दोस्तों आप लोग चाहते हो कि इसको मैं पूरा पूरी video बना बना के बताऊं, आपको फॉरवर्ड करके बनाऊं, तो आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको कोई भी और परेशानी होती है तो जो है हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ, एक नए video के साथ। तब तक के लिए खुश रहो, सलामत रहो।